मैं तो पार्टी कर रही थी। अभी amazon पे समर सेल चल रही थी और उसमें ओमेन बिक रहा था Ryzen 7 6800H 3070 Ti जो आठ जीबी का graphics card है, एक लाख पंद्रह हजार रुपए में। तो मेरे को कमेंट सेक्शन से बहुत डिमांड मिली और ये amazon से ही अरेंज किया है, जिसको अरेंज करने में हमारी हेल्प करी है लैपटॉप स्टोर ने। जो भी देहरादून उत्तराखंड में रहते हैं उनको पता होगा Capri TRADE CENTER में लैपटॉप स्टोर है, जहां पे आपको सारे लैपटॉप मिल जाएंगे, चाहे गेमिंग लेने हो चाहे 360 लेने हो, कन्वर्टेबल, इकोनॉमिक। और यहाँ पे सारे पेमेंट मोड्स भी अवेलेबल है, जैसे कैश, क्रेडिट वगैरह, ईएमआई वगैरह। तो डिस्क्रिप्शन में एड्रेस और कॉन्टैक्ट डिटेल्स दे दूंगा, जाने से पहले कॉल व्हाट्सएप करके जाना Laptop Store Capri TRADE CENTER में। तो ये लैपटॉप अब तो स्टॉक में नहीं है क्योंकि हमारा भी वही amazon से ही आता है, इसलिए आने में टाइम लग गया, क्योंकि टेस्टिंग, बेंचमार्क सब कुछ करेंगे तभी तो तुम्हें दिखाएंगे। तो अब हम इसका review कर रहे हैं एंड लैपटॉप कैसा है कैसा नहीं। एक लाख पंद्रह हजार में होपफुली ये दोबारा स्टॉक में आ जाए, शायद कह सकता हूँ, पक्का नहीं। जिसका लेने का मन था वो नहीं ले पाया, review का वेट कर रहा था वो पछताएगा review देख के या कहेगा कि अच्छा हुआ नहीं लिया, वो सारा इस वीडियो में कवर करेंगे। तो भाई अनबॉक्सिंग वगैरह कुछ नहीं, हमने ओमेन ऑलरेडी इंटेल वाला review कर रखा हमारे चैनल पे। डब्बे में वही हमारे को एक लैपटॉप मिल जाता है और भाई जैसे कि तगड़ी स्पेक्स के साथ आता है तो 280 वॉट का पावर अडाप्टर हमारे को मिल जाएगा। और भाई ओमेन है हमारा पूरा का पूरा प्लास्टिक बिल्ड में हमारे को मिलता है। ऊपर टॉप लिड पे ओमेन की ब्रांडिंग है और यहाँ पे बीच में हमारे को डायमंड से मिल जाएगा। एंड यहाँ पे टॉप लिड फ्लेक्स ज्यादा है, जैसे कि आपको पता ही होगा ओमेन में इतना तो होता ही है। एंड यहाँ पे कीबोर्ड फ्लेक्स इतना ज्यादा नहीं है। और यहाँ पे इंटीरियर भी इसका प्लास्टिक बिल्ड में ही है। और यहाँ पे पीछे से हमारे को कुछ इस तरीके से एयर इनटेक के वेंट्स मिल जाते हैं, ओमेन की ब्रांडिंग हो रखी है। यहाँ पे लैपटॉप का वेट 2.3 केजीज है, यानी कि हेवियर साइड है। और यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी की बात चल रही है, एक हाथ से लिड अब इसके आराम से ओपन कर सकते हैं। और जैसे कि हमारे ओमेन भाई साहब हैं तो यहाँ पे स्क्रीन वॉबल अच्छा खासा मिल जाता है। इनके स्क्रीन वॉबल का अभी तक कोई रिजल्ट नहीं आया, 2019 से लेके 2023 आ चुका है, मतलब ये वेरिएंट भी 2022 वाला भी है, बट हिलावट पूरी है। एंड यहाँ पे इसके अंदर हमारे को 10 कीलेस कीबोर्ड मिल जाता है, 4 जोन वाला आरजीबी कीबोर्ड मिल जाता है। इसमें 3 जोन तो आपको बीच में कीबोर्ड के कीज में मिल जाएंगे। एक जो इसका फोर्थ जोन है वो हमारा डब्ल्यू ए एस डी पे है और ये हम कस्टमाइज कर सकते हैं ओमेन गेमिंग हब में जाके। एंड यहाँ पे हमारे को कौन से जोन में कौन सा कलर करना है वो यहाँ पे पूरा का पूरा कस्टमाइज हो जाएगा। और यहाँ पे कीबोर्ड का एक्सपीरियंस मेरे को ठीक ठीक लगा, ज्यादा अच्छा भी नहीं कहेंगे, ज्यादा बेकार भी नहीं कह सकते, ओके है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। फिर बात आती है ट्रैक पैड की। ट्रैक पैड तो पूरी पूरी एकदम जमीन है, इतना बड़ा ट्रैक पैड है, फुली क्लिकेबल वाला है, चलने में भी स्मूथ है। एंड यहाँ पे मल्टी जेस्चर वगैरह को सपोर्ट करता है, प्रॉब्लम ऐसी कोई है नहीं। और इस लैपटॉप की तकनीकी बातचीत, Ryzen 7 6800H processor मिलता है, जो हमारा 8 कोर 16 थ्रेड्स का प्रोसेसर है। RTX 3070ti इसके अंदर मिलता है, 8GB VRAM वाला graphics card है जो इसका हाईलाइटिंग पॉइंट है, और 150 वॉट वाला कार्ड है, ये मैक्सड आउट वाला है, और 150 वॉट गेमिंग में, अब गेमिंग टेस्ट में बात करेंगे, स्किप नहीं करना। और यहाँ पे सिक्सटीन जीबी रैम मिलती है, D D R four forty eight hundred megahertz clock speed वाली डुअल चैनल में, वन टीबी की जेन फोर एस एस डी मिल जाएगी जिसके रीड एंड राइट स्पीड आप अपने सामने देख सकते हो। Wi Fi six E and Bluetooth version five point three इसके अंदर मिल जाता है। And M S Office home and student 2021 life time के लिए मिलेगा, जो कि एक अच्छी चीज है। गेमिंग लैपटॉप के अंदर एम एस ऑफिस भाई होना चाहिए। तुम्हारा क्या मानना है कमेंट में बताओ। और अगर अपग्रेड करना हो तो मैक्सिमम थर्टी टू जीबी रैम ये सपोर्ट करेगा। और यहाँ पे दो एस एस डी के स्लॉट है और दो टीबी पर स्लॉट मोस्ट प्रोबेबली इसके अंदर हो जाना चाहिए। 6000 सीरीज का प्रोसेसर है, हो सकता है एक टीबी पर स्लॉट हो, उसकी पूरी इंफॉर्मेशन मेरे पास नहीं है। और यहीं पे बात करते हैं पोर्ट्स की। यहाँ पे लेफ्ट साइड में हमारे को USB 3.2 Gen 1 type A port मिल जाता है और एक RJ45 LAN port और एक फुल साइज का SD कार्ड स्लॉट और एक हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो। एंड राइट साइड में हमारे को दो USB 3.2 Gen 1 type A वाले पोर्ट मिल जाते हैं और बाकी के छेद भाई साहब पीछे हैं। पीछे हमारे को दो USB 3.2 Gen 2 type C port मिल जाते हैं जो हमारे 10 जीबीपीएस बैंडविड्थ वाले हैं एंड डिस्प्ले पोर्ट 1.4 को सपोर्ट करते हैं। और एक यहाँ पे हमारे को HDMI 2.1 का पोर्ट मिलता है और एक पावर इनपुट का पोर्ट। और भाई 6000 सीरीज का लैपटॉप है तो ये मक्स स्विच के साथ आता था। यहाँ पे ओमेन गेमिंग पे हमारे को ग्राफिक स्विचर करके मिलता है। आप डिस्क्रीट और हाइब्रिड मोड में स्विच कर सकते हो जिससे लैपटॉप रीस्टार्ट होता है। और डिस्प्ले आउटपुट की बात हो रही है, इंटरनल डिस्प्ले तो चेंज कर सकते हैं मक्स स्विच के साथ। यहाँ पे अगर टाइप सी से आउटपुट लेते हैं, जो दोनों टाइप सी पोर्ट है वो हमारे को आईजीपीयू से आउटपुट मिलता है, यानी कि एएमडी रेडियन से। और अगर एचडीएमआई से आउटपुट लोगे तो आपको graphics card से यानी कि RTX 3070 Ti से ही मिलेगा। और टाइप सी पोर्ट थंडरबोल्ट वाले नहीं है, बिकॉज थंडरबोल्ट पोर्ट आपको सिर्फ इंटेल के लैपटॉप्स मिलते हैं, एएमडी वालों में नहीं। डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले अच्छी है इसकी। यहाँ पे हमारे को 16 इंचेस की 1440p डिस्प्ले मिलती है, एंटी ग्लेयर वाली है। और इसके अंदर मिलता है हमारे को आईपीएस पैनल, यानी कि व्यूइंग एंगल्स वगैरह बढ़िया है। 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है with 3 millisecond response time. तो यानी कि स्पोर्ट्स वगैरह अगर खेलना हो तो अच्छा खासा जीपीयू मिल रहा है। सब दिखाएंगे गेम टेस्ट में कहाँ पे अच्छी परफॉर्मेंस देता है, कहाँ पे बेकार, सारा कुछ कवर करूंगा। एंड यहाँ पे 300 निट्स की ब्राइटनेस है एंड 100% एसआरजीबी वाला पैनल है, तो कलर एक्यूरेसी वाले टास्क करने हो, ब्राइटनेस भी अच्छी है, तो डिस्प्ले पैनल अच्छा खासा ब्राइट भी दिखाई देता है। ओवरऑल पैनल इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से मेरे को कोई दिक्कत नहीं लगी। और ये इसका वेबकैम टेस्ट है और इसी के माइक का टेस्ट है। 720p वाला वेबकैम मिलता है, मेरे हिसाब से 1080p मिलना चाहिए था जिस प्राइस पॉइंट पर लैपटॉप आता है। बाकी क्वालिटी डिसेंट है, आप बताना आपको कैसे लगी कमेंट सेक्शन में। Hello check 1 2 3। यहाँ पे स्पीकर की वॉटेज मेंशन नहीं है, बट स्पीकर की क्वालिटी अच्छी खासी है, लाइक अबव एवरेज वाली मैं कह सकता हूँ। ओवरऑल सुनने में दो तीन बंदे अगर बैठ के कुछ काम कर रहे होंगे तो सुन जाए, नॉर्मल मूवी वगैरह अगर देखनी हो तो। और यहाँ पे जो साउंड सिस्टम है वो बी एंड ओ की तरफ से, बैंग एंड ओलफसन की तरफ से सपोर्ट वाला है, तो साउंड क्वालिटी ओवरऑल डिसेंट मिल जाती है। और ये लैपटॉप बैटरी में भी डिसअपॉइंट नहीं करता, 83 वॉट आवर की बैटरी आती है और 83 वॉट आवर की बैटरी गेमिंग लैपटॉप में आराम से 4 से 5 घंटे का बैकअप दे देती है आपको। और वो जो 4 से 5 घंटे का बैकअप होता है वो बेसिक यूसेज वाला होता है, लाइक कीबोर्ड लाइट आपने ऑफ कर दी, स्क्रीन ब्राइटनेस थोड़ी कम कर ली और उसके अंदर basic day to day task कर लिए, कोई हाई परफॉर्मेंस टास्क नहीं, तो उसके अंदर 4 से 5 घंटे का बैकअप मिलेगा। अगर टास्क चेंज करोगे तो बैटरी बैकअप कम हो जाएगा। और अब यहाँ पे बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की। Ryzen 7 6800H with 3070 Ti। तो यहाँ पे सबसे पहले सीपीयू की ताकत, सिनेबेंच R23 के स्कोर आप देख सकते हो 13,347 मल्टी कोर एंड 1469 सिंगल कोर। और ये गीकबेंच 6 के स्कोर है जो कि हमारे सीपीयू की ताकत का अंदाजा लगाते हैं। एंड पीसी मार्क 10 हमने किया 6700 के आसपास स्कोर आ गया, जो कि अच्छा होता है। उसके बाद थ्री डी मार्क टाइम्स पाई जो आपके लैपटॉप की पूरी ताकत दिखाएगा, टोटल स्कोर 11,000 और बाकी जीपीयू और सीपीयू के स्कोर भी आ रहे हैं ऊपर, वीडियो पॉज करके देख लेना। और ये हमारा क्रॉस मार्क का स्कोर है जो ओवरऑल प्रोडक्टिविटी, क्रिएटिविटी और रिस्पॉन्सिवनेस दिखाता है, तो ये भी आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो। एंड यहाँ पे हमने ब्लेंडर का बेंचमार्क भी किया, 3200 के आसपास ये स्कोर निकाल के दे गया, जो कि काफी डिसेंट है अगर आप थ्री डी मॉडलिंग रेंडरिंग वाले काम करते हो, लाइक एंट्री से मीडियम लेवल वाले तक मैं कह सकता हूं। अगर उससे ऊपर वाली बातचीत है तो फिर 3080 या फिर 4000 सीरीज के 4070, 4080, 4090 के ले जाओ, ये वाला थोड़ा मतलब ठीक है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, वरना उसके ऊपर तो फिर वही जितना पैसा डाल लोगे उतना तगड़ी मशीन मिल जाएगी। और अगर यहाँ पे परफॉर्मेंस में अदर टास्क की बात करें तो आप यहाँ पे कोडिंग वगैरह कर सकते हो। अगर आप कॉलेज स्कूल स्टूडेंट हो, यहाँ पे ऐप डेवलपमेंट वगैरह करनी हो, वो भी आराम से करवा देगा। फोर के वीडियो एडिटिंग हमने इसके ऊपर करके देखी, कोई ऐसी दिक्कत नहीं। फोटोशॉप वगैरह चलाना तो कोई दिक्कत नहीं है। ओवरऑल जिस प्राइस पॉइंट आता है उसमें प्रोडक्टिविटी अच्छी खासी करवा देगा। और जैसे कि गेमिंग लैपटॉप तो गेम टेस्ट बनता है तो गेम टेस्ट करें, उस पर नजर मारो, फिर कंक्लूजन की बात करते हैं। और इंस्टा पे स्टोरी डाली थी, सवाल वगैरह पूछे थे, वो भी थोड़े बहुत कवर करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं वैलोरेंट से, और यहाँ पे रेजोल्यूशन रखा हमने 1440p, सारे गेम्स का हम नेटिव रेजोल्यूशन रखने वाले हैं 1440p, और सेटिंग्स हमने रखी है हाई, और बाकी सेटिंग्स आप अपनी स्क्रीन में देख सकते हो। एंड भाई जैसे कि Ryzen 7 6800H है, तो उम्मीद वही थी मेरे को 250 से 300 एफपीएस के आसपास मिलने की, तो उतनी हमारे को यहाँ पे परफॉर्मेंस मिल रही है। जीपीयू के ऐसा कोई यूसेज नहीं है वैलोरेंट के अंदर, सीपीयू इंटेंसिव गेम है। सीपीयू 40 45 वॉट तक पावर ड्रॉ कर रहा है और 26 डिग्रीज रूम टेम्परेचर है, और यहाँ पे 80 डिग्रीज तक सीपीयू टेम्परेचर जा रहे हैं। तो थर्मल्स के मामले में यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि हाँ थर्मल सही है लैपटॉप के। उसके बाद GTA 5 ये भी हमारा 1440p पे टेस्ट कर रहा है और वेरी हाई सेटिंग्स पे यहाँ पे टेस्ट कर रहे हैं, और भाई 1440p पे एज एक्सपेक्टेड 100 प्लस एफपीएस 120 के आसपास मिल रहा है। 3070 Ti से थोड़ी सी ज्यादा उम्मीद थी मेरे को, बट स्टिल ऐसी कोई दिक्कत है नहीं, 100 प्लस एफपीएस मिल रहा है तो अच्छा खासा प्लेबल है गेम। और बाकी सारे स्टैट्स देख सकते हो, हमारे सीपीयू टेम्परेचर अभी भी 80 डिग्रीज के आसपास ही है, रूम टेम्परेचर 26 डिग्रीज के हिसाब से। बाकी आपकी सिटी में आप किस टेम्परेचर पे गेम खेलोगे क्या है उस पर डिफर करेगा, और कोई भी कूलिंग पैड यहाँ पे यूज नहीं हो रहा। उसके बाद फार क्राई 6 क्वालिटी रखी है हमने यहाँ पे अल्ट्रा पे, और इसके अंदर भी हमने कोई अपस्केलिंग यूज नहीं करी, यानी कि एफएसआर वगैरह। और यहाँ पे आप देख सकते हो 70 टू 80 एफपीएस के आसपास निकल के आ रहे हैं। इसका 3070 Ti वैसा परफॉर्म नहीं कर रहा जैसा एक्चुअल 3070 Ti की लैपटॉप में परफॉर्मेंस होती है, बट स्टिल कहेंगे यहाँ पे डिसेंट एफपीएस निकाल के दे रहा है, और टेम्परेचर्स भी अच्छे है, 40 वॉट तक सीपीयू पावर ड्रॉ कर रहा है, उसके बावजूद भी 75 टू 80 डिग्री टेम्परेचर के बीच में, और बाकी 16 जीबी रैम है यूज हो ही रही है। और बाकी जीपीयू के स्टैट्स आप देख सकते हो, 100 वॉट तक पावर ड्रॉ कर रहा है। Then we tested RDR, और ये भी 1440p रेजोल्यूशन पे अल्ट्रा प्रीसेट हमने यहाँ पे रखा है, मतलब फेवर क्वालिटी सब कुछ हाईएस्ट पे, लेकिन डीएलएसएस ऑफ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड भाई इसके अंदर एफपीएस सही आए थे, 70 एफपीएस के आसपास निकाल के दे गया था, और बाकी सीपीयू टेम्परेचर अभी भी उतने ही है। और यहाँ पे जाके इस गेम के अंदर 120 प्लस what तक जीपीयू पावर ड्रॉ कर रहा है, यानी कि जीपीयू अच्छा खासा कंज्यूम हो रहा है इस गेम के अंदर 98% के आसपास, 6 जीबी वीरैम यहाँ पे ड्रॉ कर रहा है। बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने, परफॉर्मेंस प्लेबल है। Then Spiderman Miles Morales, सबसे पहले हमने अपस्केलिंग मेथड रखा है ऑफ, और यहाँ पे ग्राफिक्स प्रीसेट को रखा है वेरी हाई, लेकिन रे ट्रेसिंग भी अभी ऑफ है। ये बेसिक सेटिंग्स है। और यहाँ पे हमारे को 60 टू 70 एफपीएस के आसपास मिल रहा है वेरी हाई सेटिंग्स पे। और ये जो हमारे गेम है ना लगातार टेस्ट हो रहे थे, तो आप देख सकते हो उसके सीपीयू के टेम्परेचर 80 प्लस जाने शुरू हो चुके हैं, क्योंकि कोई कूलिंग पैड भी नहीं है और 26 डिग्री रूम टेम्परेचर है। उसके बाद सेम वही रेजोल्यूशन है, सेटिंग्स भी वेरी हाई है, लेकिन डीएलएसएस को हमने क्वालिटी पे रखा, रे ट्रेसिंग अभी भी ऑफ है। और जैसे भाई डीएलएसएस क्वालिटी पे लगा, एकदम से 60 एफपीएस से लेके 80 90 एफपीएस पहुंच गए, जो कि काफी अच्छे खासे प्लेबल होते हैं। उसके बाद same very high settings with ray tracing on, लेकिन इस बार डीएलएसएस ऑफ रखा था हमने। एंड यहाँ पे हमारे फ्रेम रेट गिर के 40 टू 50 एफपीएस के आसपास आ गए, जो कि भाई प्लेबल होते हैं, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और सीपीयू टेम्परेचर 90 डिग्री प्लस जाने शुरू हो चुके हैं, क्योंकि रूम टेम्परेचर भी थोड़ा सा बढ़ गया और लैपटॉप पे लगातार गेम टेस्ट हो रहे हैं, लगभग दो ढाई घंटे के आसपास गेम टेस्ट करे थे, तो उसके हिसाब से आप टेम्परेचर देख सकते हो। फिर लास्टली डीएलएसएस को क्वालिटी पे रख के वेरी हाई सेटिंग्स पे रे ट्रेसिंग ऑन करके यहाँ पे हमारे को तब भी 45 टू 50 एफपीएस के आसपास मिल रहे थे, जो कि प्लेबल होते हैं। यहाँ पे मैं देख पा रहा था सीपीयू ज्यादा पावर ड्रॉ नहीं कर रहा, वीरैम अच्छी खासी यूज हो रही है, सात जीबी के आसपास आप देख सकते हो, बट वो एक्चुअल पावर ड्रॉ नहीं कर पा रहा, इसलिए 3070 Ti वाली बात नहीं आ रही इसके अंदर। उसके बाद साइबर पंक टेस्ट कर रहे हैं इसको अल्ट्रा सेटिंग्स पे, और यहाँ पे हमने डीएलएसएस को रखा है क्वालिटी पे और रे ट्रेसिंग को रखा है ऑफ, और इसके अंदर आराम से हमारे को 60 टू 65 एफपीएस मिल गए थे अल्ट्रा सेटिंग्स पे, रे ट्रेसिंग कोई नहीं है। और यहाँ पे जाके कहीं 140 वॉट पावर ड्रॉ करी है भाई जीपीयू ने 135 140 के आसपास, यहाँ पे यूज हुआ पूरा पोटेंशियल और एफपीएस भी अच्छा रहा है साइबर पंक के हिसाब से। उसके बाद अल्ट्रा सेटिंग्स डीएलएसएस क्वालिटी पे एंड रे ट्रेसिंग इस बार ऑन कर दिया, लेकिन लाइटिंग को हमने अल्ट्रा पे रखा है। और उसके बाद मशीन की जान निकलते हुए 30 एफपीएस के आसपास हो गए थे, 30 से नीचे भी गए कहीं कहीं। तो यहाँ पे भाई रे ट्रेसिंग लगाने के बाद अल्ट्रा सेटिंग पे आप इतना प्लेबल एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा, थोड़ी सी सेटिंग को आपको डाउन करना पड़ेगा जिससे आपको 40 प्लस एफपीएस मिल जाए, जो कि तब जाके कहीं प्लेबल होते हैं पीसी पे। उसके बाद लास्ट में वही अल्ट्रा सेटिंग्स हमने रखी, डीएलएसएस भी ऑफ कर दिया, लेकिन रे ट्रेसिंग को भी अल्ट्रा पे रखा। मैंने कहा रॉ परफॉर्मेंस भी देख ही लेते हैं। और भाई उसके बाद 3070 Ti की जान निकलते हुए अंडर 20 एफपीएस, अंडर 15 कहीं ना कहीं चले गए थे, जो कि एक परसेंट भी प्लेबल नहीं होते। तो यहाँ पे laptop without DLSS ultra ray tracing के साथ साइबरपंक को नहीं झेल सकता। वैसे तो गेम भी इतना ज्यादा ऑप्टिमाइज नहीं है, बट स्टिल 3070 Ti से मुझे थोड़ी सी तो उम्मीद थी, वो वाली उम्मीद ये पूरी करता नहीं है, बट लेकिन इतनी खत्म परफॉर्मेंस भी नहीं है अगर मैं देखूं प्राइस पॉइंट के हिसाब से तो। उसके बाद लास्ट में हमारा सीओडी वॉरजोन 2.0 और ग्राफिक्स प्रीसेट को हमने रखा है एक्सट्रीम पे, कोई भी अपस्केलिंग वाला मेथड यहाँ पे यूज नहीं करा, और रेजोल्यूशन वही है 1440p पे। और भाई इस गेम तक पहुंचते पहुंचते लगभग तीन साढ़े तीन घंटे हो गए थे लैपटॉप को चलते हुए। और यहाँ पे अब आप टेम्परेचर देख सकते हो अबव 95 डिग्रीज तक जाना शुरू हो गया, और भाई 100 डिग्रीज तक भी दिखा रहा था। तो यहाँ पे मैं कहूंगा भाई कूलिंग पैड लगा लेना। और हमारा रूम टेम्परेचर इस टाइम 27.3 डिग्रीज पे पहुंच गया। तो अगर आप लंबा सेशन करोगे तो कूलिंग पैड रिकमेंडेड है। वैसे थर्मल्स डिसेंट है इस लैपटॉप के। और यहाँ पे एफपीएस हमारे को 60 अंडर 60 के आसपास मिल रहे थे, जबकि मुझे उम्मीद 70 के आसपास तक की थी अकॉर्डिंग टू दिस जीपीयू। तो यहाँ पे थोड़ा सा तो अंडर परफॉर्म कर रहा है, बट यस वही बात है, अगर डीएलएसएस वगैरह लगा लोगे ना तो आराम से 80 90 100 फ्रेम तक आप निकाल सकते हो। बाकी सेटिंग्स ऊपर नीचे कर लेना। तो बस कुछ ऐसी इस लैपटॉप की गेमिंग परफॉर्मेंस है जो कि मेरे को डिसेंट लगी, ज्यादा अच्छी भी नहीं कह सकते, ज्यादा बुरी भी नहीं कह सकते। तो भाई ये था गेम टेस्ट। अब कंक्लूजन की बात करते हैं। सबसे पहले सवाल उठा लेता हूँ तुम्हारे। डेल जी फिफ्टीन आता है एक लाख दस हजार रुपए में, सेम प्रोसेसर और थर्टी सिक्सटी graphics card के साथ, तो वो लेना चाहिए या फिर ये वाला? देखो यहाँ पर डेल जी फिफ्टीन की ना बिल्ड क्वालिटी बहुत सॉलिड है ओमेन के कंपैरिजन में, और थर्मल्स भी थोड़े से आपको बेटर मिल जाएंगे डेल जी फिफ्टीन में। वैसे मैंने review नहीं कर रखा वो वाला वेरिएंट, तो मैं ज्यादा कंफर्म वे में नहीं कह सकता और मैं उसके बारे में कुछ अभी बोल भी नहीं सकता। उसके बाद टफ आता है जो हमने review कर रखा था सिक्सटी एट हंड्रेड एच के साथ थर्टी सिक्सटी, और वो नाइनटी फाइव थाउजेंड पर लॉन्च हुआ था। बस वो एक ही बार आया, उसके बाद स्टॉक में नहीं आया कभी। आज भी वो ढूंढ रहे लोग उसको। आइल से एक लाख के अंडर के लिए बेस्ट लैपटॉप होगा वो। और अगर इसकी बात करते हैं उसके कंपैरिजन में, तो देखो भाई डिस्प्ले इसकी बेटर है, यहाँ पे क्वाड एचडी पैनल मिल जाता है, लेकिन टफ की बिल्ड क्वालिटी बेटर है और टफ में बैटरी भी अच्छी मिलती है, नाइनटी what our की बैटरी है, इसमें एट्टी थ्री है। वैसे ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा बट नंबर है तो है। एंड ओवरऑल जो जीपीयू है वो भी ओमेन का ही बेटर है, थर्टी सेवेंटी टी आई, जो आठ जीबी वी रैम वाला graphics card है। उसके अलावा लीजन से बहुत कंपैरिजन मांग रहे थे भाई, लीजन का कोई भी वेरिएंट हो ना, लाइक जो सेम स्पेक्स में आ जाएगा, या अगर थर्टी सिक्सटी से भी कंपेयर कर लेंगे तो भाई लीजन ओवरऑल प्रीमियम सेगमेंट का लैपटॉप है, उसकी बिल्ड क्वालिटी प्रीमियम है, उसके थर्मल्स अच्छे खासे हैं, एंड वहां पे डिस्प्ले भी बेटर मिल जाती है एज कंपेयर टू ओमेन। बाकी ग्राफिक कार्ड की परफॉर्मेंस तो ऊपर नीचे हो ही जाती है, उसमें हम कुछ कह नहीं सकते। अगर लीजन का बजट है तो आप लीजन के ले जाओ, ये आप स्किप कर सकते हो। और काफी सवाल थे फोर्टी सिक्सटी या फिर थर्टी सेवेंटी टी आई, यार इसके लिए थोड़ा सा रुक जाओ, अभी सेम स्पेसिफिकेशन के दो ऐसे लैपटॉप मेरे हाथ में लगने जो लगभग सेम प्रोसेसर और सेम सेगमेंट के साथ आ जाए तो मैं कंपैरिजन वीडियो बनाऊंगा 4060 और 3070 Ti की कि हाँ कहां पे स्टैंड करते हैं ये। और MSI Crosshair 15 वो भी एक लाख पंद्रह हजार के आसपास 3070 दे देता है with i seven twelve seven hundred H। देखो i seven twelve seven hundred H अच्छा प्रोसेसर है 6800H के कंपैरिजन में, लेकिन MSI Crosshair में आपको DDR4 मेमोरी मिलती है, इसके अंदर DDR5 मिलती है। बाकी दोनों के अंदर डिस्प्ले सेम है, क्वाड HD पैनल मिलता है, लगभग बाकी सारी चीजें सेम है। And on paper spec wise देखेंगे तो ओमेन बेटर है। बाकी बिल्ड क्वालिटी के मामले में मैं कहूंगा क्रॉसहेयर थोड़ा सा बेटर है और क्रॉसहेयर की बैटरी अच्छी नहीं है, ओमेन की बैटरी अच्छी है, तो ये जीत जाता है उसके कंपैरिजन में। तो बस यही थे मेरी तरफ से सवाल जो मेरे को कॉमन कॉमन से मिले थे, जो इसके आसपास के लैपटॉप में स्टैंड करते हैं, जो अभी स्टॉक में भी है। एंड बात करते हैं इस लैपटॉप की, अगर ये दोबारा से स्टॉक में आता है और सेम प्राइस पॉइंट के आसपास मिलता है एक दस एक पंद्रह के आसपास, उससे ऊपर जाएगा तो स्किप कर देना, तो आप इसको कंसिडर कर सकते हो। और अगर पसंद आई हो वीडियो तो लाइक मार देना, एंड अगर कुछ मिस हो गया तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं कोशिश करूंगा रिप्लाई करने की। पहली बार आया तो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय।